हेलो my dear student, कैसे हो आप लोग? बढ़िया ना? पढ़ाई कैसी चल रही है आप लोग की? बढ़िया चल रही है ना? वेरी गुड। ऐसे ही पढ़ते रहिए और इंजॉय करते रहिए arms career Institute के एवरी लेक्चर को। आज हम एक काफ़ी खूबसूरत सा लेक्चर आपके सामने लेके आए हैं और इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि किसी भी नंबर का, मान लीजिए कोई नंबर है x, कोई नंबर है x और इसका जब हम Power 0 करेंगे तो वन क्यों आता है, वन क्यों आता है? किसी भी नंबर का Power 0 करेंगे तो वन क्यों आता है? लेक्चर कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको मैथ्स में कोई भी डाउट है और आप उस डाउट को क्लियर करना चाहते हैं तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हैं, मैं वहां पे आपके डाउट को सॉल्व करने का कोशिश करूंगा। तो चलिए लेक्चर शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने क्या बोला कि किसी भी नंबर का जब हम Power 0 करेंगे तो क्या वन आ जाएगा। किसी भी नंबर का क्या मतलब है? किसी भी नंबर का मतलब है कि कोई भी नेचुरल नंबर है, मान लो वन एक नेचुरल नंबर है, इसका जब हम Power 0 करेंगे तो वन आ जाएगा। टू एक नेचुरल नंबर है, हम इसका Power 0 करेंगे तो वन आ जाएगा। कोई भी नेचुरल नंबर का Power 0 करेंगे तो वन आ जाएगा। जो भी इंटीजर है हम उसका इंटीजर का Power 0 करेंगे तो वन आ जाएगा। मान लो निगेटिव इंटीजर लेते हैं, माइनस टू का Power हम zero करेंगे तो वन आएगा, माइनस थ्री का Power हम zero करेंगे तो वन आएगा, माइनस टेन का Power हम zero करेंगे, zero करेंगे तो वन आएगा। कोई भी रेशनल नंबर है, अगर हम रेशनल नंबर का भी Power 0 करते हैं, मान लो वन बाई टू है और वन बाई टू का Power हम zero करते हैं तो वन आएगा। मान लो थ्री बाई फोर है, इसका Power 0 करते हैं तो वन आएगा। और किसी भी इरेशनल नंबर का जब हम Power 0 करते हैं तो इरेशनल नंबर कौन है? इरेशनल नंबर है रूट टू। जब हम रूट टू का Power 0 करेंगे तो वन आएगा, रूट थ्री का Power 0 करेंगे तो वन आएगा। जो एक पाई है वो इरेशनल नंबर है, हम उसका Power जब zero करेंगे तो वन आएगा। इसका मतलब कि कोई भी नंबर का जब हम Power 0 करेंगे तो रिजल्ट क्या आएगा? रिजल्ट आएगा वन। लेकिन इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि ये वन क्यों आता है। क्या बात करेंगे हम? कि इस लेक्चर में हम बात करेंगे कि किसी भी नंबर का जब हम Power 0 करते हैं तो वन क्यों आता है। तो चलिए सबसे पहले हम इसको मिटा देते हैं और अब हम बात करते हैं लेक्चर आगे कंटिन्यू करने से पहले मैं आपको दो एक बेसिक रिजल्ट के बारे में बताता हूं, ठीक है। दो बेसिक रिजल्ट के बारे में बताता हूं, फिर आपको लेक्चर कंटिन्यू करता हूं। पहला बेसिक रिजल्ट ये है कि मान लो पहला रिजल्ट क्या है कि बेस सेम है, बेस सेम है और मल्टीप्लाई हो रहा है, बेस सेम है और मल्टीप्लिकेशन हो रहा है, तो Power का क्या होता है? Power का एडिशन हो जाता है। यहाँ पे बेस सेम है और मल्टीप्लाई हो रहा है तो Power क्या हो जाता है? Power का एडिशन हो जाता है। Power हो जाएगा m plus N. Example आपको दिखा देते हैं कि मान लीजिए टेन है, टेन का Power है सिक्स और मल्टीप्लाई हो रहा है, ये सिक्स छोटा हो गया, इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं। टेन का Power सिक्स और मल्टीप्लाई हो रहा है किससे? टेन के Power फोर से।
यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पे बेस सेम है, बेस क्या है, बेस है टेन और Power क्या है सिक्स और यहाँ पे Power है फोर। बेस सेम है और मल्टीप्लीकेशन हो रहा है, तो हम बता दिए कि बेस सेम और मल्टीप्लीकेशन हो तो क्या हो जाता है, Power ऐड हो जाता है। और यहाँ पे Power ऐड होके क्या हो जाएगा टेन और ऐड होके आ जाएगा six plus four is equal to ten का Power टेन। ठीक है, दूसरा बेसिक रिजल्ट क्या है, दूसरा बेसिक रिजल्ट है कि अगर Power सेम है, बेस सेम है और क्या बोलते हैं, बेस सेम है और यहाँ पे क्या हो रहा है, डिवीजन हो रहा है, यहाँ पे डिवीजन हो रहा है, बेस सेम है, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं, इसको ऐसे लिख सकते हैं ए का Power m और डिवीजन हो रहा है ए के Power n से। तो जब बेस सेम है और डिवीजन हो रहा है तो Power का क्या होता है, Power का सब्ट्रैक्शन हो जाता है, तो यहाँ पे हो जाएगा ए और Power क्या हो जाएगा m माइनस एन। एग्जाम्पल लेके समझिए आप, यही पहले वाला एग्जाम्पल लेते हैं। टेन का Power सिक्स है और डिवाइड किससे हो रहा है, डिवाइड हो रहा है टेन के Power फोर से। तो यहाँ पे क्या था, बेस अगर सेम है और डिवीजन हो तो Power का क्या होता है, Power का सब्ट्रैक्शन हो जाता है। तो यहाँ पे अगर क्या कर देंगे टेन और Power हो जाएगा सिक्स माइनस फोर, तो ये हो जाएगा टेन के Power टू। ठीक है, और टेन का Power टू क्या होता है हंड्रेड। तो ये समझ गए आप कि अगर बेस सेम है और मल्टीप्लीकेशन हो रहा है, दो बेसिक रिजल्ट आपको समझना है जो कि आप पढ़े हो पहले भी, कि बेस सेम है और क्या बोलते हैं मल्टीप्लीकेशन हो रहा है तो Power का एडिशन हो जाएगा, और बेस सेम है और डिवीजन हो रहा है तो Power का सब्ट्रैक्शन हो जाएगा। इसको याद रखने का एक बेसिक ट्रिक बता रहा हूँ, ट्रिक नहीं है, मतलब देखिए आप समझ सकते हैं क्या होगा। यहाँ पे जो मल्टीप्लाई है ये थोड़ा थोड़ा एडिशन की तरह दिख रहा है, मल्टीप्लाई क्या है थोड़ा थोड़ा एडिशन की तरह दिख रहा है। तो अगर बेस सेम है और मल्टीप्लाई हो रहा है तो क्या हो जाएगा एडिशन। और यहाँ पे देखो जो डिवीजन है वो माइनस की तरह है, तो क्या होगा, जहां पे डिवीजन हो बेस सेम हो तो क्या हो जाएगा सब्ट्रैक्शन हो जाएगा। तो आप देख के समझ सकते हो, याद करने का एक तरीका है कि डिवीजन है तो ये माइनस है, तो माइनस का देख के लग रहा है ना माइनस है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा Power का सब्ट्रैक्शन हो जाएगा। तो यह बेसिक रिजल्ट समझ गए। अब आते हैं हम मेन लेक्चर पे, हम इस वाले बेसिक रिजल्ट को पकड़ लेते हैं, इस वाले को हम पकड़ लेते हैं। सबसे पहले इसको मिटा देते हैं और फिर से लिखते हैं। क्या था कि बेस सेम है और डिवीजन हो रहा है तो क्या हो रहा था, ये भी आप पढ़े, ये कह रहे अभी आप पढ़े। अब देखिए हमें नहीं पता है कि आगे क्या होगा और हमें क्या प्रूफ करना है ये हमें भी नहीं पता है, हमें क्या प्रूफ करना है ये हमें कुछ नहीं पता है। हमें हमें ये रिजल्ट पता है कि बेस सेम हो और जब डिवीजन हो तो क्या होता है Power का सब्ट्रैक्शन हो जाता है। अब मेरे दिमाग में एक खुरापात आ रहा है, क्या आ रहा है, खुरापात आ रहा है। हम सोच रहे हैं कि बेस सेम है Power को भी सेम कर देते हैं। मेरा मन भाई, मेरा मार्कर, मेरा व्हाइट बोर्ड, मैं कुछ भी करूं, मेरा कंसेप्ट है, मैं इसके साथ कुछ भी छेड़छाड़ करूं। वो एक मूवी है ना कि मेरे मन को भाया मैं कुत्ता काट के खाया, वैसे ही मेरा मन बेस सेम है, मैं एक बार पावर सेम करके देखता हूं कि पावर भी अगर सेम हो तो क्या होता है। ठीक है, हमें नहीं पता कि हमें क्या प्रूव करना है, क्या रिजल्ट आएगा, बस हम क्या करते हैं, खुरापात मेरे दिमाग में आ रहा है, क्या खुरापात आ रहा है, वो खुरापात ये आ रहा है कि यहाँ पे बेस सेम है, पावर भी सेम करके देखते हैं। तो देखिए हम पावर सेम कर दिए, put m is equal to n, put कर दिए, पावर सेम कर दिए। अब इसमें हम कर देते हैं, देखिए a का पावर m और a का पावर m के जगह पे हम क्या पुट कर दिए, n के जगह पे हम m पुट कर दिए, दोनों का पावर हम सेम मान लिए। तो यहाँ पर भी हम लिख दिए m, और हमें पता है कि जब बेस सेम हो और डिवीजन हो तो क्या होता है, पावर का हो जाता है सब्ट्रैक्शन। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा a और जो पावर है उसका सब्ट्रैक्शन हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा m माइनस एम। अब ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा a का पावर m बाई a का पावर m और a और m माइनस एम क्या हो जाएगा, जीरो हो गया जीरो। अब आपको पता है, आपको क्या पता है, आपको पता है कि न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर में अगर सेम रहे, जैसे मान लो सेवन बाई सेवन है, तो आप क्या करते हो, काट के लिख देते हो वन। मतलब अगर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम है तो क्या हो जाता है, कट के वन हो जाता है। एट बाई एट है तो आप काट के लिख देते हो ना वन। मान लो एट का स्क्वायर बाई एट का स्क्वायर है, न्यूमरेटर डिनोमिनेटर सेम है तो काट देते हो, लिख देते हो वन। तो यहाँ पे भी क्या है, ए का पावर एम बाई ए का पावर एम है, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर सेम है, हम इसको काट दिए और काट के क्या लिख देंगे one, one is equal to A का पावर जीरो। और क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, ए का power zero is equal to one. और हमें यही तो प्रूव करना था, यही तो हमें देखना था कि किसी भी नंबर का पावर जीरो करेंगे तो वन कैसे आया। तो देखिए ऐसे आया, किसी भी नंबर का जब पावर हम जीरो करेंगे तो वन आ जाएगा। और यहाँ पे कोई भी नंबर, ए क्या है, ए क्या है, ए एनी नंबर्स, ठीक है। लेकिन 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 एक बात याद रखिएगा, यहाँ पे ए कोई भी नंबर है लेकिन एक एक्सेप्शन है, और वो एक्सेप्शन क्या है, वो एक्सेप्शन है जीरो। किसी भी नंबर का जब आप पावर जीरो करिएगा तो रिजल्ट आ जाएगा वन, बट एक नंबर को छोड़ के, और वो नंबर क्या है, वो नंबर है जीरो। जब आप जीरो का पावर जीरो करिएगा तो ये वन नहीं आएगा, ये क्या नहीं होगा, वन नहीं आएगा। ये क्या हो जाएगा, जीरो का पावर क्या है, जीरो का पावर जीरो अनडिफाइंड कंडीशन है, ये मीनिंगलेस है, इसका कोई मतलब नहीं है। जीरो का पावर जीरो क्या है, अनडिफाइंड कंडीशन है। तो याद रखिएगा कि किसी भी नंबर का पावर जब आप जीरो करिएगा तो रिजल्ट वन आएगा, लेकिन एक एक्सेप्शन है, और वो एक्सेप्शन क्या है कि जीरो का पावर जीरो वन नहीं होता है। और ये लेक्चर यहीं पे खत्म हुआ। और हमें समझना क्या था, किसी नंबर का जब पावर जीरो होता है तो वन कैसे आता है, और वो यहाँ पे हम समझ लिए। ठीक है, समझ आया ना? तो आप कमेंट करके बताइएगा कि लेक्चर कैसा लगा, और अगर आपको कोई भी डाउट है तो मैं क्या बताया था कि अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप मेरे को यहाँ पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको डाउट क्लियर करने का कोशिश करूँगा। तो आज के लिए इतना ही। Feel the knowledge, bye bye.